Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे अदानी की बहुत बड़ी न्यूज़ है। यहाँ पे 7 लाख करोड़ की कैपेक्स की बात की जा रही है, तो इसकी वजह से मंडे क्या इंपैक्ट पड़ेगा ये बताऊंगा और कौन सा स्टॉक में ज्यादा इंपैक्ट पड़ सकता है। और I am sure बहुत सारे लोगों ने अदानी का दूसरे लोगों का वीडियो भी देख लिया होगा, तो आगे मैं आपको प्रॉपर गाइड करने की कोशिश करूंगा यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है। और डेफिनेटली काफी लोगों की क्वेरीज आ रही थी, तो भाई सोचा एक बार वापस कवर कर दो, ठीक है। सी, मैंने ऑलरेडी अदानी स्टॉक्स के लेवल कवर कर दिए है, ज्यादातर अदानी स्टॉक्स के लेवल कर दिया है, आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर लेना। और मैं रिपीट नहीं करूंगा, आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आपको कौन सा स्टॉक सबसे ज्यादा रडार पे रखना चाहिए, बड़े प्लेयर्स क्या सोचते हैं, ठीक है। पहले न्यूज सुन लो। देखो गौतम अदानी, यहाँ पे देखो 10 दिसंबर की न्यूज है, यानी कि आज शाम की ही कुछ न्यूज है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 7 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट का प्लान करती हुई दिखाई दी है। अब देखो ये बहुत बड़ा प्लान है। अब ये पैसा देखो, समझो बात को इन्वेस्टर्स ध्यान से समझना, ये पैसा डायरेक्टली तो आएगा नहीं, ठीक है। अदानी पास अगर इतना पैसा होता तो अपने स्टॉक को गिराते क्यों, मतलब उसको पकड़ नहीं लेता नीचे के लेवल से, ठीक है। तो अगर इनके पास पैसा है तो यहाँ पे स्टॉक को इतने नीचे जाने ही नहीं देता। तो यानी कि चांसेस है कि ये स्टॉक को, मतलब आप ये समझो कि ये जो इन्वेस्टमेंट आएगा वो या तो स्टॉक को बेचे जाएंगे या गिरवी रखे जाएंगे या लोन ली जाएगी, ठीक है। तो ये जो 7 लाख करोड़ का कैपेक्स है, बहुत बड़ा कैपेक्स है। तो इसमें जो यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंडिचर बोल रहे हैं, ठीक है, वो अगले 10 साल का प्लान है। अब मान लो यहाँ पे गवर्नमेंट फॉर्म हो जाती है तो गवर्नमेंट का भी जो फायदा होगा, ठीक है, देखो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कभी ना कभी तो होता ही है, ठीक है, ये आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं। तो आप ये फोकस करो कि यहाँ पे किसको ज्यादा फायदा होगा, ये जो कैपेक्स हो रहा है कौन से स्टॉक को सबसे ज्यादा फायदा होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कैपेक्स में ये बोला गया है कि यहाँ पे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन को फायदा होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है, आप यहाँ पे डेफिनेटली देख सकते हैं। फिर दूसरा फायदा किसको हो सकता है, तो क्या यहाँ पे आप देखो अदानी एंटरप्राइज को, क्योंकि यहाँ पे अदानी एंटरप्राइज में अदानी पोर्ट, डिफेंस, एरोस्पेस में अपना बिजनेस को एक्सपांड करने वाली है, ठीक है। आप यहाँ पे डेफिनेटली देख सकते हैं solar manufacturing, roads, metro, rails, तो ये जितना भी होगा वो अदानी एंटरप्राइज में आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो ये जो 7 लाख करोड़ है उसमें सबसे ज्यादा फायदा Adani energy solutions, Adani enterprise को आपको होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। फिर एक अगला छोटा फायदा वो है अदानी पोर्ट को भी होता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। एंड आखिरी हो जाता है यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी, ये भी एक फायदा यहाँ पे होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। देखो शॉर्ट एंड सिंपल में कैपेक्स क्या होता है, कंपनी को एक्सपांड करना, ठीक है। डायरेक्टली इनडायरेक्टली कंपनी को एक टाइप का एक्सपांड किया जाता है, उसके बाद जो फ्यूचर में रेवेन्यू जनरेट होगा, प्रॉफिट जनरेट होगा, तो वो प्रॉफिट काफी तक फायदेमंद कर सकते हैं। तो बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं कि मान लो कोई कंपनी कैपेक्स करती है, ठीक है, आने वाले 2 साल के अंदर, तो कंपनी का स्टॉक आज ही ऊपर लेके चले जाते हैं, ठीक है। फिर 2 साल के बाद अगर प्रॉफिट जनरेट हो जाता है उतना, तो प्रॉफिट बुक करके वो लोग निकल जाते हैं। और मान लो इतना प्रॉफिट जनरेट नहीं होता तो स्टॉक को क्रैश करवा देते हैं, वहां पे भी वो लोग मोटा पैसा कमाते हैं बड़े प्लेयर्स, ठीक है। तो ये बड़े प्लेयर्स की चाल हमेशा होती है, वो कैपेक्स अनाउंस के टाइम भी इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। और आप देख रहे हैं यहाँ पे कि अदानी स्टॉक्स में मोमेंटम आनी स्टार्ट हो चुकी है। क्लियर? चलिए, अब ये तो आप सभी को चीजें समझ में आ चुकी है। अब आगे क्या, कौन सा स्टॉक को सबसे ज्यादा रडार पे रखना चाहिए? देखो मैंने ये डिटेल ऑलरेडी वैसे इस वीडियो में बता दी है, आप जाके मेरा ये वाला वीडियो देख लेना, एक दिन पहले का ही है, फ्राइडे का है, ठीक है। लेकिन मैं आपको थोड़ा और एडवांस में बताना चाहूंगा जो हमारे इन्वेस्टर को सीखना चाहिए, ठीक है। समझो बात को, ध्यान से फोकस करना। सी I am sure आप लोगों को याद होगा कि मैंने जब अदानी स्टॉक्स में पहले मोमेंटम नहीं आ रही थी तो मैंने तब आपको उस टाइम बताया था कि अदानी पावर को फोकस करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बड़े प्लेयर्स ने यहां पे स्टॉक को भगाना स्टार्ट कर दिया है। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि बड़े प्लेयर्स को देखो कौन सा अदानी को भगा रहे हैं। तो काफी अदानी स्टॉक्स यानी कि अदानी ग्रीन, गैस, वो सभी नीचे थे, लेकिन ये अकेला पावर वाला स्टॉक था जो ऊपर भाग रहा था, ठीक है। ये स्टॉक भी आप देखोगे जब यहाँ पे रिपोर्ट आई थी तब भी ये स्टॉक यहाँ पे 120 130 पे ट्रेड कर रहा था। कब? फरवरी में, ठीक है, 130, आज ये 500 पे ट्रेड करता है। क्लियर, समझ में आ रही है? तो इन्वेस्टमेंट का मौका इसने भी दिया था। तो हमेशा मैं ये बोलता हूं कि बड़े प्लेयर्स कौन सा स्टॉक के पीछे भाग रहे वो फोकस करो। आप पूछते कि बहुत सारे लोगों ने मुझे क्वेरी पूछी थी कि ट्रांसमिशन भागेगा क्या या फिर गैस भागेगा क्या, ठीक है। देखो मुझसे ज्यादा आप सोचो, ठीक है, कि भाई कौन सा स्टॉक में मोमेंटम तेजी से आ रही है। जैसे कि मैं एक आपको एग्जांपल देना चाहूंगा, यहां पे फोकस करना। देखो कहां गया, एक स्टॉक था अदानी टोटल गैस, मैं आपको बताना चाहूंगा। सी मैंने यहाँ पे ओपन नहीं करके रखा है, मैं आपको बता देना चाहता हूं अदानी टोटल गैस का स्टॉक। देखो सी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्टॉक बाकी सभी अदानी स्टॉक्स 5-5% फॉल करते हुए दिखाई दे, 3% 4%, अदानी टोटल गैस नहीं गिरा, ठीक है। तो अब इसको रडार पे रखो, स्पेशल मैं आपको समझा रहा हूं कि इसको रडार पे रखो, ठीक है। अब मान लो ये कल भी नहीं गिरता, मंडे को भी नहीं गिरता और सस्टेन कर लेता है, तो ये समझो कि बड़े प्लेयर्स ने यहां से जस्ट एंट्री की है, ठीक है। ये इसको ज्यादा नीचे नहीं ले जाएंगे। मान लो देखो दूसरे अदानी स्टॉक्स भी भागेंगे, ऐसा नहीं, लेकिन जैसा कि अदानी पावर कैसा भागा पहले, सबसे पहले भागा ना, ठीक है। अब लोग अदानी पावर के पीछे भागेंगे, 500 टेस्ट हो गया, ये 100 का 500 इसने कर दिया, अब अदानी पावर के पीछे भागेंगे लोग, अदानी पावर का वीडियो बनाएंगे, लेकिन उसको छोड़ के दूसरा स्टॉक भाग जाएगा, ठीक है। और आप सभी लोग पूछते रह जाएंगे कि सर अदानी पावर कब भागेगा, अदानी पावर, अरे मेरे भाई जब भाग चुका है उसके पीछे भागने से क्या फायदा, ठीक है। तो जो रन स्टार्ट कर रहा है उसको देखो, आई बात समझ में? तो मेरा ये लॉजिक होता है, मेरा पर्सनली ये लॉजिक होता है, और इसी के मैं लॉजिक को देख के, मैं बड़े प्लेयर्स को देख के मैं एंट्री करता हूं स्टॉक के अंदर।
समझ में आ रही है बातें? तो शॉर्ट एंड सिंपल में पहला आपको रडार पे रखना है अदानी टोटल गैस, क्योंकि ये बंदे ने फॉल नहीं किया है, ठीक है। तो मैं स्पेशल में अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता देता हूं, ठीक है, फिर आप अपना समझ सकते हैं डेफिनेटली, या एडवाइजर से आप सलाह ले सकते हैं, लेकिन मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता देता हूं। देखो समझो मैं क्या करूंगा इसमें, मैं फ्रेश एंट्री करूंगा, लेकिन कब? मैं इसकी चाल दिखूंगा मंडे। मान लो ये गैप अप ओपन होता है तो मैं अवॉइड करूंगा, मैं वेट करूंगा 2 बजे ये स्टॉक कैसी मोमेंटम करता है। मान लो सर्किट में चला गया तो मैं पहले ही एंट्री करने की कोशिश करूंगा, मेरा ये कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। अगर ये मंडे को 8-10, 8% के आसपास खड़ा रह गया 2 बजे तक, ठीक है, या 12 बजे तक, तो मैं वेट करूंगा ये फॉल करे कि नहीं, फॉल करे कि नहीं, नहीं करेगा मैं घुस जाऊंगा, ठीक है। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मान लो ये बड़ा मूव नहीं किया तो मैं क्या करूंगा, मैं वेट करूंगा कि आज का हाई कब क्रॉस करेगा, ठीक है। मान लो इसने आज का हाई कल ही 2% के अंदर क्रॉस कर लिया, 2% की मोमेंटम आई, तो मैं वेट करूंगा स्टिल वॉल्यूम्स कितने आ रहे हैं, वॉल्यूम्स है कि नहीं है, वॉल्यूम्स नहीं है तो मैं इसको अवॉइड करूंगा जब तक इसका कंसोलिडेशन खत्म नहीं हो जाता। जैसे ही खत्म होगा या लग रहा है कि भाई बड़े प्लेयर्स ने एंट्री कर ली भागेगा, तो मैं सीधा एंट्री कर लूंगा, ठीक है। आप पूछिए सर आप तो एंट्री कर लेंगे, हमारा क्या, ठीक है। आपको अगर बड़े प्लेयर्स वॉल्यूम्स दिखाई देते तो मुझे कब बताओगे? तो देखो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे बता दूंगा टेलीग्राम चैनल के अंदर कि मुझे यहाँ पे वॉल्यूम्स दिखाई दे रहे हैं, मुझे यहाँ पे बड़े प्लेयर्स की एंट्री वापस दिखाई दे रही है, तो आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। मैं अगर मुझे दिखेगा तो बताऊंगा, वरना नहीं दिखेगा तो मैं इसको अवॉइड कैटेगरी में डालूंगा अभी के लिए। आई बात क्लियर? तो आपको एक अदानी टोटल गैस तो डेफिनेटली रखना है। सेकंड जो स्टॉक आ जाता है वो है अदानी एंटरप्राइज। ये सबसे बड़ा वाला प्लेयर है क्योंकि ये फ्यूचर में काफी बड़ा बन सकता है, क्योंकि इसने जो कैपेक्स का प्लान किया है भाई अदानी एंटरप्राइज में, रेलवे या मेट्रो या फिर एयरपोर्ट्स, रोड्स, ये सभी चीजें यहाँ पे इसमें बेनिफिट होती हुई दिखाई दे सकती है। तो ये तो ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है, ठीक है, ये ब्रेकआउट कर चुका है, ये जस्ट रिटेस्ट हुआ है। तो उल्टा तो ये अच्छा है कि आपने भागा हुआ स्टॉक नहीं है, ठीक है। आप बोलते हैं कि सर अदानी एंटरप्राइज भाग गया, नहीं मेरे भाई, ये तो बस ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने आया है। जैसे कि 2800 का ब्रेकआउट था, 2800 को रिटेस्ट करने आया, ठीक है। तो अभी भागा कहाँ है, अभी भागा भी नहीं है, ठीक है, अभी तो ये भागेगा। तो स्टॉक में जो इसका ब्रेकआउट हो चुका है उसके बाद इसका डायरेक्ट लेवल आ रहा है 3600 का, ठीक है। तो ये ऑलरेडी ये हो चुका है इसका ब्रेकआउट, तो इसको भी एक रडार पे रखिएगा। तो टेक्निकली तो पॉजिटिव है, फाइनेंशियली फंडामेंटली भी यहाँ पे इसका जो कैपेक्स आ रहा है वो भी काफी बड़ा पॉजिटिव है। अब मान लो आप पूछे कल भागेगा, तो भाई इसकी कोई गारंटी नहीं है कल भागेगा नहीं, ठीक है। आपको कोई वीडियो बना के बता देगा, आप उसके पीछे जाओगे। मेरा काम है सीधा साधा बताना कि कल भागेगा कि नहीं भागेगा, ठीक है। मुझे तो इतना ज्यादा पॉजिटिव नहीं दिखाई देता शॉर्ट टर्म में, ठीक है। ये जो कैपेक्स प्लान होती है ना, बड़े प्लेयर्स लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री करते हैं। तो आप सोचो कि भाई मुझे कल 10% दे देगा, 15% दे देगा, फिर परसों भी देगा 10%, वापस उसके बाद देगा, ऐसा नहीं है। बड़े players slow and steadily entry करते हैं। और आपको देखो, समझो बात को, बड़े प्लेयर्स ने अदानी पावर के अंदर एंट्री की, क्या आपको पता चला?
उन लोगों ने यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे 193 195 पे एंट्री की थी, ठीक है। I am sure आप लोगों को याद होगा, मैंने आपको बताया था मुझे अदानी पावर पसंद आ रहा है 180 के लेवल पे, ठीक है, क्योंकि ये फॉल नहीं रिकवर कर रहा है। तो हमेशा बड़े प्लेयर्स को सोचो वो क्या कर रहे हैं। इसने अदानी पावर को साइडवेज भी रखा था कुछ टाइम, देखो यहाँ पे रखा था कि नहीं रखा था, ठीक है। अब किसी ने सोचा था कि 300 का स्टॉक 500 हो जाएगा उस टाइम पे, क्लियर। तो हमेशा ये देखो कि बड़े प्लेयर्स ने एंट्री कब की है। एंट्री करके अगर वो लोग भूल गए तो आप भी भूल जाओ, ठीक है। उन लोगों ने एंट्री करके भूल गए तो आप भी भूल जाओ, क्योंकि जिस तरह से एक साल के अंदर अंदर ये 200 का 500 लेके गए, दूसरा भी लेके जा सकते हैं। आई बात समझ में? तो जैसे कि मैंने आपको बोला अदानी एंटरप्राइज ब्रेकआउट हो चुका है, अदानी टोटल गैस को आपको रडार पे रखना है, ठीक है। एंड adani green, इसमें थोड़ी सी वीकनेस है लेकिन ये भी पॉजिटिव है, इसको भी एक बार रडार पे रखिएगा और जैसे ही 1700 ब्रेक करेगा वापस मोमेंटम आ सकती है, लेकिन हम लोग स्लो एंड स्टेडीली इसको फोकस करेंगे, ठीक है। पॉइंट क्लियर हो चुका है। तो मैंने आपको मेन तीन स्टॉक बता दी है। स्टिल मुझे कोई क्वेरी पूछ रहा था अदानी ट्रांसमिशन के अंदर, तो भाई पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है, ठीक है, लेकिन स्लो जा सकता है। हम लोग बड़े प्लेयर्स को फोकस कर रहे हैं जो ज्यादा भगाएगा, तो ये भागेगा लेकिन स्लो है। हम लोग ज्यादा भागने वाले स्टॉक को फोकस कर रहे हैं जो है Adani enterprise, Adani total gas and Adani आखिरी वाला ग्रीन अभी के लिए, ठीक है। होप ये सभी चीजें समझ में आ चुकी है। कोई डाउट रहता है कमेंट कर देना, एंड टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ लेना। कुछ होगा अदानी के अंदर लाइव मार्केट में बताने की कोशिश करूंगा, और निफ्टी का भी लेवल्स बताता रहता हूं कि सपोर्ट कहां पे, रेजिस्टेंस कहां पे। जिनको सीखना है वो टेलीग्राम में आ सकते हैं, और अगर जिनको डीमेट अकाउंट ओपन करना है, whatsapp group में ज्वाइन करना है, क्वेरीज लाइव क्वेरीज आप पूछ सकते हैं व्हाट्सएप के अंदर, ठीक है। काफ़ी लोग डिस्कशन करते रहते हैं, तो हमारी लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, एंजल, Upstox, PayTM money, उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।